जब ये चीज हो जाएगी उसके बाद फिर आपका क्या चेक होगा, आपकी पॉलिसीज वेरीफाई होंगी कि भाई क्या पॉलिसी में आपने अलाउ किया है, कौन सा पोर्ट आपने खोला है, कौन सा चीजें खोली हैं। अगर रूल में अलाउ है, ठीक है, तब यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा, एक सेशन क्रिएट हो जाएगा। अगर रूल में आपने कनेक्शन ड्रॉप नहीं, या फिर वो जो कनेक्शन टेबल है जो आपने रूल्स लिखे हैं वो आपका क्लीन अप रूल में जाके हिट हो गया ट्रैफिक, यानी एनी एनी डिनाई में जाके रील हो जाएगा, तो वो पैकेट क्या हो जाएगा, वहीं पे डिस्कार्ड हो जाएगा, ठीक है। बट अगर पैकेट मेरे पास है तो वो सीधे उठ के ये कनेक्शन टेबल बन जाएगा, सेशन टेबल, और यहां से आके फिर से वही आ जाएगा जो हम उस वक्त बात कर रहे थे, यानी कि मेरी सेशन टेबल में एंट्री हो जाएगी और वहां पे मेरे टाइमर सेट हो जाएंगे, depend on your protocol, that will be your TCP और यूडीपी, ठीक है। उसके बाद अगर मैंने एसएसएल डिक्रिप्शन की पॉलिसी लिखी है, ठीक है, यानी कि एसएसएल डिक्रिप्शन की पॉलिसी लिखी है, that means मैंने कोई अपना डिक्रिप्शन लगाया हुआ है। अगर मैं रेफरेंस दूं अदर वेंडर से, so in Check Point we have perform this configuration with the help of HTTPS inspection, ठीक है। अगर आपने कोई डिक्रिप्शन लगा रखा है तो वो यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा, राइट। अगर यहाँ पे नीचे आएगा सेशन ऐप आइडेंटिफाइड, यानी कि अगर कोई आपने पीछे से कोई आपने फेसबुक चलाया मान लो, ठीक है, आपने फेसबुक चलाया है, क्योंकि अभी हम किस में हैं, हम हैं फास्ट पाथ में, तो इसलिए ये हो रहा है। तो फेसबुक अगर आपने चलाया है तो अगर दोबारा आप उसी सेशन को लेके आए हो, ठीक है, तब तो वो यहीं से बाईपास कर देगा, आपको ऐप इंजन में नहीं भेजेगा, ठीक है। ऐप इंजन मतलब जो आपका जगुआर चिप थी उसके पास वो ट्रैफिक जाएगा ही नहीं, ठीक है। जगुआर चिप याद है सबको, कल डिस्कस किया था हमने। हम्म, एक सेकेंड देना।
यस सर, हाँ डिस्कस करो।
हम्म, ये देखो, तो अगर मेरे पास कोई भी ट्रैफिक ऐसा आ गया है जो मैं दोबारा फिर से फेसबुक चला रहा हूं, तो उस पैकेट को बार-बार इस चिप के भेजने की कोई जरूरत है नहीं है। तो ऑब्वियस सी बात है, मेरे पास सेशन मैच में एंट्री आ गई, मुझे ऐप पता है और उस ऐप के मुझे क्राइटेरियाज पता है कि हाँ ये ऐप है और ये ऐसे काम कर रहा था और इस बंदे ने ऑलरेडी सारे प्रोसेस कर लिए हैं, तो इसको आप अलाउ कर दो। तो बार-बार मैं इस चिप पे कोई भी लोड नहीं डालूंगा, ठीक है। तो उस केस में आपका जो ये ट्रैफिक फ्लो है यहाँ पे आप देखोगे ठीक है, so in this case this is happening here. तो अब क्या होगा यहाँ पे, it will send traffic with the case when you initiating first time a connection. मुझे कोई भी सेशन ऐप नहीं मिला, अब मुझे ऐप को आइडेंटिफाई करना है ना, क्योंकि Palo Alto ऐप पे काम करता है। अब यहाँ पे जब मिलेगा नो, तो मैं ट्रैफिक यहाँ पे मेरे एप्लीकेशन आइडेंटिफिकेशन में भेज दूंगा। अब यहाँ भी देखो क्या क्या चीजें होती हैं, थोड़ा सा यहाँ पे ये समझ लो, एक सेकंड दो, मैं थोड़ा सा इसको अच्छे से आएगा। जब यहाँ पे मेरे पास ट्रैफिक आया फर्स्ट टाइम, तो सबसे पहली जो चीज होगी, चीज होगी वो होगी एप्लीकेशन ओवरराइट। ठीक है, तो Palo Alto क्या होता है कि आपके पास एक सेक्शन होता है जहां पे आप एप्लीकेशन ओवरराइट की पॉलिसीज लिखते हो, यानी अपनी फायरवॉल को आप ये बताते हो कि मेरे इस रूल के लिए एप्लीकेशन आइडेंटिफिकेशन चेक ही मत करो। यानी जो Palo Alto का फीचर है that is called app ID, ठीक है, उसको आप बाईपास कराना चाहते हो, यानी मेरी उस एप्लीकेशन के लिए चीजें मिलेंगे ही नहीं, यानी उसमें कोई भी एप्लीकेशन का कोई प्रोसेस ही नहीं होगा। मैं उसको बाईपास कराना चाहता हूं क्योंकि मेरा वो कम्युनिकेशन ऐप के थ्रू चल ही नहीं रहा है समहाउ, या फिर कंपनी के अंदर आपको पता है कि यार ये तो ट्रस्ट मेरा ट्रैफिक है, मैं उसको क्यों फालतू में ऐप इंजन के पास बार बार भेजूं, क्योंकि जब ऐप इंजन में आप भेजते हो तो थोड़ा सा प्रोसेसिंग में डिले तो आता है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है डिफरेंट चिप काम कर रही है तो थोड़ा सा तो डिले आएगा ही आएगा ही। लेकिन कई बार हम देखते हैं कई बार प्रॉब्लम होती है, तो Palo Alto ने फीचर दिया है, आप चाहो तो अपने एक किसी पर्टिकुलर ऐप के लिए आप एप्लीकेशन ओवरराइट बना सकते हो। ठीक है, उसमें डिटेल में चीजें चेक नहीं होंगी। तो अगर आपने वो पॉलिसी कोई लिखी है, ठीक है, क्या लिखा है देखो यहाँ पे यस, अगर आपने कोई पॉलिसी लिखी है, ठीक है, तो सीधे ट्रैफिक ये यहाँ पे आ जाएगा, उसका कोई भी पैटर्न बेस कुछ भी नहीं होगा, ठीक है, कुछ भी कोई भी आइडेंटिफिकेशन चेक नहीं होगी। उसके बाद सिक्योरिटी पॉलिसी लुकअप होगा बेस्ड ऑन द एप्लीकेशन. अब जो हमने एप्लीकेशन यूज की है किसी भी रूल में, जो पॉलिसी लुकअप हमने किया था, उसमें फिर ये देखेगा कि हमने वो ऐप अलाउ किया है या नहीं। अगर ये अलाउ हुआ है तो आपका नीचे आ जाएगा, अगर हमने एप्लीकेशन आइडेंटिफाई में ड्रॉप लिख रखा है तो वहां पे पैकेट आपका ड्रॉप हो जाएगा। फिर उसके बाद जो आपका कंटेंट इंस्पेक्ट इंजन है, फिर आपको वो यहाँ पे शुरू हो जाता है, यहाँ पे आपका सेटअप बनता है। ठीक है, S P three if security profile is specified. ठीक है, तो मैंने मान लो एक रूल लिखा है, उसके अंदर मैंने बोला मेरी एंटीवायरस की प्रोफाइल लगी हुई है, ठीक है, मेरा आईपीएस इनेबल है, ये सारी चीजें मैंने वहां पे लिख रखी हैं, ठीक है। अगर उसके अंदर मैंने कोई भी एक्शन डिफाइन कर रखा है डिनाई का, ड्रॉप का, यानी सिग्नेचर बेस का, तो अगर यहाँ पे कर रखा है मैंने तो वो नीचे आ जाएगा अगर उसको मिलेगा application in SSL and decryption policy, तो यहाँ पे देखो ये यस हो जाएगा अगर आपने डिक्रिप्शन कोई किया है। अगर जब तक मैं डिक्रिप्शन नहीं करूंगा तो तब तक तो मुझे पता ही नहीं चल पाएगा कौन सा यूआरएल आप यूज कर रहे हो, कौन सी यूआरएल फिल्टरिंग चेक करनी है, क्या चीजें हैं। तो यहाँ पे उसका, क्योंकि उसको सेटअप बनाना है यहाँ पे, अगर कोई डिक्रिप्शन पॉलिसी आपने यूज की है तो ये देखो ट्रैफिक यहाँ से यस पे जाके सीधे आके देखो ये फिर यहाँ पे डिक्रिप्ट हो जाएगा, ठीक है, अगर वहां पे इनिशिएट हो चुका है तो। अगर आप को चाहते हो डिक्रिप्शन आपने नहीं यूज किया है तो सीधे ये नो हो जाएगा यहाँ से और ट्रैफिक आपका फिर से कंटेंट इंस्पेक्शन इंजन में आ जाएगा, सिंपल, राइट। तो यहाँ पे ट्रैफिक आपका पूरा पैटर्न चेक हुआ, आपका ऐप आईडी चेक हुआ, आपने क्या-क्या प्रोफाइल बनाई है, ठीक है, उसमें कौन सा पैकेट डिस्कार्ड होना है या डिनाई होना है एज पर your policies, वो यहाँ पे लिखा है। उसके बाद फिर सीधे आपका कनेक्शन आपका पॉलिसी होके SP3 यानी कंटेंट इंस्पेक्शन इंजन में सेटअप पे आ जाता है। अब यहाँ पे चीजें डीप में चेक होती हैं कुछ, so that you can inspect your all the information according to your content और यूआरएल और आईपीएस प्रोफाइल, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, कंटेंट इंस्पेक्शन होगा, यानी कि जो आपका लेयर सेवन है, जो SP3 जो यहाँ पे काम करता है, एक एक कॉपी हर एक प्रोफाइल को मिल जाएगी, चाहे वो यूआरएल फिल्टरिंग हो, चाहे आपका स्पाईवेयर हो, चाहे वो एंटीवायरस हो, चाहे फाइल ब्लॉकिंग हो, सब एक साथ काम करेंगे इस इंजन में, ठीक है। सो प्रोटोकॉल पार्सिंग होगी, डिकोडिंग होगा, कंटेंट मैचिंग होगी। कंटेंट मतलब मैचिंग, आपकी कौन सी वेबसाइट यूज कर रहे हो, कौन सा फाइल यूज कर रहे हो, ठीक है। टनल एप्लीकेशन डिटेक्शन है, यानी कि कोई ऐसा तो नहीं है आप कोई अटैक डिजाइन कर रहे हो जो आपका टनल्ड हो, राइट, वो, वो भी डिसाइड हो जाएगा। अगर इसमें इंस्पेक्शन में आप जो भी यूज करते हो, अब यहाँ पे क्या बोला है, application change from the content inspection, यानी कि जो एप्लीकेशन आपने ऊपर से इनिशिएट किया था, आपका अगर फेसबुक चला रहे हो आप, ठीक है, यानी आपने फेसबुक चलाया था, अब यहाँ पे फेसबुक से सीधे शिफ्ट हो गया फेसबुक चैट पे, तो फेसबुक एक अलग एप्लीकेशन है और फेसबुक चैट एक अलग एप्लीकेशन है। जैसे Facebook calling is a different application. अगर वो एप्लीकेशन चेंज हुआ है किसी फ्लो में तो क्या करेगा, नहीं मैं डायरेक्ट प्रोसेस नहीं कर पाऊंगा, आप फिर से पैटर्न को चेक करा के आओ। तो यहाँ पे देखो फिर से यस हुआ और ये सीधे फिर से आपका ये पॉलिसी लुकअप करेगा कि मैंने फेसबुक चैट अलाउ किया भी है, क्योंकि मैंने सिर्फ फेसबुक अलाउ किया था इस केस में, तो अगर वो पैटर्न चेंज नहीं हुआ है तो यहाँ पे डिफॉल्ट रिजल्ट फ्रॉम इंस्पेक्शन, जो भी हमने यूआरएल फिल्टरिंग, कंटेंट फिल्टरिंग जो भी यहाँ पे सेट किया उसके इंस्पेक्शन में ये आ जाएगा, ठीक है। अगर हमने लिख रखा है उसके बाद जो हमने सिक्योरिटी प्रोफाइल का एक्शन होता है वो सारा, चाहे हमने अलार्म सेट किया है, चाहे हमने सेशन एंड का कोई भी पैकेट डिस्कार्ड पे सेट किया है, तो वो एक्शन यहाँ पे होगा। अगेन अगर आप लेयर सेवन पे आपको डिक्रिप्शन पॉलिसी यूज कर रहे हो, आपने ट्रैफिक ही पूरा डिक्रिप्ट कर रखा है, अगर आपने इनक्रिप्ट कर रखा है तो यहाँ पे सेशन आ जाएगा, अदरवाइज वो नीचे आपका इग्रेस फाइनल स्टेज में आपका ट्रैफिक फॉरवर्ड हो जाएगा। यहाँ पे ये देखो, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, जब भी ट्रैफिक आपका इस वाले ईग्रेस स्टेज में आएगा तो पैकेट फॉरवर्डिंग प्रोसेस हो जाएगा आपका, ठीक है। क्या करेगा, use egress interface to get the forwarding domain to route, switch, vWire, forwarding, whatever you are doing that would be here, ठीक है। तो अब क्या होगा एक्चुअली, अब यहाँ पे जो चीजें हो रही हैं, ठीक है, जो चीजें आपने यहाँ जितनी भी पढ़ी हैं यहाँ पे कुछ नहीं हुआ है। जितना ये देख रहे थे ना यहाँ पे आप कि ये लुकअप हो रहा है, राउटिंग निकल रही, यहाँ पे हो कुछ नहीं रहा है, ठीक है। ये सिर्फ लुकअप है। लुकअप का वर्ड का मतलब ये है कि just to like getting the information, कि मुझे सिर्फ पता हो जाए कि मुझे इस रास्ते से जाना है, बट मैं जा नहीं रहा हूं, ठीक है। तो फायरवॉल क्या करता है, सिर्फ सारी इंफॉर्मेशन को अपने पास होल्ड कर लेता है, ठीक है। जब एक बार इंफॉर्मेशन मेरी होल्ड हो गई तो जो अब एग्जिट इंटरफेस मेरा हो रहा है, यानी जो मेरा ट्रैफिक मेरा फॉरवर्ड हो रहा है वो एक्चुअल में यहाँ पे हो रहा है, ठीक है, ये वाला यहाँ पे हो रहा है। उसके बाद पैकेट इग्रेस प्रोसेस है। अगर आपने किसी भी क्यूएस लगा रखा है, यानी आपने क्वालिटी ऑफ सर्विस लगा रखा है कि भाई मेरी किसी भी इंटरनेट की स्पीड मेरा 20 एमबीपीएस हो, ठीक है, या फिर स्पेसिफिक क्यूएस कर रखा है, ट्रैफिक को शेप कर रखा है, तो वो आपका यहाँ पे अप्लाई होगा। आप ये आईपी फ्रेगमेंटेशन कर रखा है, किसी भी पैकेट का एमटीयू साइज आपने बढ़ा रखा है, ठीक है, डिफॉल्ट 1500 होता है, राइट, आप चाहो तो उसको ऊपर नीचे भी कर सकते हो। अगर आपने कर रखा है तो अच्छी बात है, अदरवाइज कोई बात नहीं, ठीक है। अगर यहाँ पे पैकेट हो गया, यहाँ पे ईग्रेस टू टनल इंटरफेस, यानी कि वो मेरा ट्रैफिक मेरा आ, उसका क्या बोलते हैं वीपीएन का है या फिर नॉर्मल ट्रैफिक है। अगर मेरा नॉर्मल ट्रैफिक है तो मेरा ट्रैफिक मेरा जो भी होगा interface ETH one two three four whatever ethernet, वहां से वो ट्रैफिक बाईपास हो जाएगा। अगर मेरा ट्रैफिक वीपीएन का है तो फिर आईपीसेक एसएसएल टनल इंक्रिप्शन है, तो फिर से ट्रैफिक यहाँ जाएगा, पैकेट फॉरवर्डिंग में यहाँ पे फिर से लुकअप करेगा और फिर सीधे वो ट्रैफिक को डिक्रिप्ट करके वापस कर देगा, ठीक है। यहाँ पे इनक्रिप्ट करके फिर से वापस भेज देगा, फिर नीचे प्रोसेस होगा, तब ये ट्रांसमिट होगा। तो ये पूरी स्टेजेस में सारा कुछ ये मैच करता है, ठीक है, एक एक चीज मैच करती है। अभी हमने डिटेल में समझा, इसलिए आपको लग रहा होगा कि इतना सारा Palo Alto कैसे परफॉर्म करता है, बट ये सारे परफॉर्मेंस, ये सारे स्टेप, ये बहुत ही मिली सेकेंड्स के हैं, राइट। वो हमें पता नहीं चलता है क्योंकि Palo Alto में थ्रूपुट बहुत अच्छा है। कोई भी आप डिवाइस खरीदोगे किसी भी मॉडल नंबर का, तो Palo Alto में थ्रूपुट हर एक डिवाइस का बहुत अच्छा है ड्यू टू हार्डवेयर कैपेबिलिटीज, इसलिए वो सारी चीजें आपका बहुत ही अच्छे से वो परफॉर्म करता है। अगर मैं हार्डवेयर पर्सपेक्टिव से बात करूं, हर एक फायरवॉल के अपने प्लस एंड माइनस होते हैं, तो अगर मैं प्लस की बात करूं Palo Alto का, तो yes this is best firewall in terms of performance at the firewall और you can say the hardware perspective, ठीक है। तो आप लोग जब भी ये प्रोसेस याद करना है आपको, आपको और भी गूगल पे बहुत सारे ट्रैफिक फ्लो मिल जाएंगे, बट ये जो अभी हमने डिस्कस किया ये ऑफिशियली Palo Alto का ट्रैफिक फ्लो है, और कई जगह पे आप पुराने डायग्राम देखोगे जब आप, राइट, क्योंकि इसके भी कई सारे वर्जन हैं, कई आईओएस के अपग्रेड नंबर्स हैं, ठीक है। जैसे चेक पॉइंट में हम जो आईओएस यूज करते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, गाया, राइट। अब जब हम Palo Alto में जो आईओएस यूज करेंगे इसे हम लोग बोलते हैं पैन ओएस, ठीक है, Palo Alto Networks operating system, ठीक है। तो अभी जो इसका वर्जन चल रहा है 11.0 चल रहा है, ठीक है। तो 10.0 तक जो ये स्टेप है जो भी हम ये देख रहे हैं, ठीक है, ये स्टेप उसमें नहीं है, ठीक है, ये स्टेप यहाँ पे था। तो इन्होंने कुछ चेंजेस किए हैं अपने ऑपरेटिंग सिस्टम में। ड्यू टू दिस जो आपकी डॉस या ये जो प्रोटेक्शन प्रोफाइल होती है वो स्टार्टिंग में ही चेक हो जाती है, यानी ट्रैफिक वो इंस्पेक्शन इंजन से पहले ही फिल्टर होकर डिस्कार्ड हो जाता है, ठीक है। तो ये बस छोटी छोटी सी चीजें हैं जो ये अपने ऑपरेटिंग सिस्टम में मैनिपुलेट करते हैं या फिर उसको ऊपर नीचे करते रहते हैं। बट आप अगर बेसिकली याद करना चाहो चीजें तो आप जब फेजेस जो मैंने बताई हैं आपको उसी फेजेस के हिसाब से आप उसको यूज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, तो पहला कौन सा है फेज, इंग्रेस फेज, उसके बाद सेशन लुकअप, जो हमारा सेशन लुकअप होता है। अब सेशन लुकअप में भी दो चीजें हैं, अगर कनेक्शन नया है तो स्लो पाथ होगा, अगर कनेक्शन पुराना है तो फास्ट पाथ होगा। उसके बाद फिर ऐप आईडी आपकी आइडेंटिफाई होगी कि कौन सा ऐप है और उस ऐप के अंदर क्या पैटर्न है। जैसे हमने कल डिस्कस किया था, अगर पोर्ट 80 पे कोई जा रहा है with the help of HTTPS, तो यहाँ भी ये चेक करेगा जो पैटर्न आप यूज कर रहे हो वो पैटर्न करेक्ट है कि नहीं, what ever you are doing. उसके बाद फिर उसके बाद सिक्योरिटी पॉलिसी चेक करेगा और उस पॉलिसी में आपका ऐप आईडी सेलेक्ट होना चाहिए। अगर वो ऐप आईडी नहीं होगा तो वो डिफॉल्ट वहां से निकल जाएगा। अगर सेशन मेरे पास है ऑलरेडी, फास्ट पाथ है, तो वो सीधे ये वाला पाथ यूज करेगा, जो भी चीजें यहाँ पे चेक होंगी वो चेक होंगी। उसके बाद में सीधे कंटेंट फिल्टरिंग में आ जाएंगी चीजें जो हमने यहाँ पे देखी है। ठीक है, यहाँ पे आ जाए कंटेंट फिल्टरिंग में आ जाएंगी, देन उसके बाद ट्रैफिक आपका फॉरवर्ड हो जाएगा इजीली। इग्रेस इंटरफेस आप बोल सकते हो कि ट्रैफिक एक इंटरफेस से निकला, यहाँ से ट्रैफिक हिट हुआ और यहाँ से एग्जिट हो गया। वो उतनी सारी चीजें आपके पूरे प्रोसेस में हुई हैं एक एक चीज को डिकोड करने के लिए। ठीक है, Palo Alto चेक पॉइंट के कंपैरिजन में इसका ट्रैफिक फ्लो बहुत ही डिफरेंट है। ठीक है, क्योंकि उसमें तो ऐसा कुछ नहीं होता है, क्योंकि उसमें ना ही ऐप आईडी है ना ही कंटेंट इंस्पेक्शन है, क्योंकि उसमें वन बाई वन यूटीएम सबसे लास्ट में आता है और वहीं पे फिल्टर होकर चीजें बाहर हो जाती हैं। बट Palo Alto में ऐसा नहीं है, हर एक चीज फेज वाइज चेक होगी, क्योंकि सब अपने एस पी थ्री लास्ट में चालू हो रहा है तो उसका स्पेसिफिक अलग से ही सेटअप है। ठीक है, कोई क्वेश्चन हो तो बताओ, डिस्कस कर लेते हैं, नहीं तो फिर आगे बढ़ते हैं।
चेक पॉइंट का इजी था, इसका बहुत कॉम्प्लिकेटेड है।
हाँ, इसका कॉम्प्लिकेटेड है क्योंकि ट्रैफिक फ्लो अलग है, चीजें अलग हैं, क्योंकि इसका Configuration इसलिए डिफरेंट है क्योंकि इन्होंने जोन लुकअप पे ज्यादा ध्यान दिया है। ठीक है, तो जोन लुकअप में अगर ध्यान दे रहे हो तो आधा ट्रैफिक फ्लो तो यही बढ़ गया है इसका।
सर ये एप्लीकेशन वाले में सर ये जो दो चीज़ थी पैटर्न बेस्ड एप्लीकेशन, ये सर थोड़ा सा
हाँ, ये पैटर्न बेस्ड जो हमने ये डिस्कस किया था ना कि टीसीपी का अगर है तो सबसे पहले थ्री वे हैंडशेक होगा, ठीक है, उसके बाद फिर गेट रिक्वेस्ट होगी, वो यही सब चेक हो रहा है।
okay okay
पैटर्न बेस मतलब कि कोई भी एप्लीकेशन का पैटर्न क्या है काम करने का,
okay sir. And sir ये कि जो ये था sir app override policy match, ये क्या था सर?
राइट। ये मैं बोल रहा हूं, अगर आपको चाहते हो किसी कनेक्शन के लिए कि मेरा ऐप आईडी काम ही ना करे, मान लो मेरा सोर्स है एक, सोर्स मेरा है वन डॉट, क्या हो रहा है ये, one dot one dot one dot one, destination है मेरा two dot two dot two dot two, और मैंने उसके अंदर एक ऐप डाल दिया मान लो एसक्यूएल,
Yes okay sir.
तो जब सोर्स ये यहाँ से ये आएगा एसक्यूएल एक्सेस करेगा तो मैं इसको ज्यादा इंस्पेक्ट नहीं करूंगा, मैं इसको बाईपास कर दूंगा, भले ही वो एसक्यूएल के हिसाब से चलता हो चाहे वो ना चलता हो। समझ रहे हो बात मेरी?
समझ गया सर।
तो उसको अगर बाईपास कराना है आपको कि ट्रस्टेड आपको कोई एप्लीकेशन ओवरराइड पॉलिसी बनानी है तो आप उसको यूज कर सकते हो।
ओके सर, ये ऐप आईडी वो ऐप आईडी वाला सर ये बाईपास हो जाएगा।
It's totally correct correct correct.
Okay
कई जगह यूज करते हैं, कई लोग स्पेसिफिक अपना कस्टम ऐप आईडी भी बनाते हैं,
ओके सर, yes sir,
ठीक है। तो वहां पे आप इसको यूज कर सकते हो, मल्टीपल जगह यूज होता है, मतलब बहुत से एडमिन यूज करते हैं, मैंने भी कई जगह बनाया, बट जनरली नहीं बनाते हैं। बट अगर कोई ऐसा कोई ट्रबल शूटिंग कर रहे हो जहां पे आपको लग रहा है कि ऐप आईडी चलनी चाहिए बट नहीं चल रही है, तो हम कई बार एप्लीकेशन ओवरराइड में जाके उसको चलाते हैं, ठीक है।
okay sir,
तो जनरली आप अपनी कस्टम एप्लीकेशन जो अगर कंट्रोल करना चाहते हो तो वहां पे आप अपनी ये एप्लीकेशन आईडी या एप्लीकेशन ओवरराइड आप यूज कर सकते हो,
okay sir, thank you.
ठीक है। So let's move further. So now let's talk about what is the device management and services. So अब जैसे कि uh, कोई भी डिवाइस है हमारा, चाहे वो Palo Alto हो, चाहे वो चेक पॉइंट हो, चाहे वो हमारा राउटर हो, तो उसको एक्सेस करने के लिए आप लोग क्या करते हो? एक राउटर को कॉन्फ़िगर करने के लिए पहला स्टेप क्या है आपका?
कंसोल एक्सेस ही कहते हैं सर सबसे पहले।
ठीक है, कंसोल एक्सेस लिया, फिर उसके बाद आपने क्या कॉन्फ़िगर करोगे उसके अंदर?
उस पर सर इंटरफेस पर आईपी देनी पड़ेगी उसको अपने नेटवर्क के अकॉर्डिंग, एंड उसमें सर यूज़र नेम
ठीक है, उसके मैनेजमेंट इंटरफेस पे आईपी दे दोगे, राइट?
सर उसमें यूज़र नेम पासवर्ड सेट करना पड़ेगा सर, और S S H telnet whatever you want you need to configure sir.
ठीक है, ठीक है।
Yes
तो Palo Alto भी वैसे ही काम करता है, सब कुछ है। अगर आप कंसोल के थ्रू एक्सेस करना चाहते हो तो वैसे कर लो, अदरवाइज इसके बहुत से तरीके हैं, ठीक है। जब भी आप नया बॉक्स खरीदोगे Palo Alto का, सो पहली बार अगर उसको एक्सेस करना चाहते हो with the help of GUI mode, ठीक है, तो क्या करोगे, आप अपनी केबल एक उठा के मैनेजमेंट में लगाओगे और वहां से सीधे पीसी को कनेक्ट कर लोगे। तो जो इसका एड्रेस का आईपी एड्रेस होता है Palo Alto का 192.168.1.1, ठीक है, ये आईपी एड्रेस आपको ये डाल के देंगे। बट आप चाहते हो इसको नहीं एक्सेस करना तो क्या करोगे, इसी मैनेजमेंट को उठा के कहाँ कनेक्ट कर लोगे? कंसोल पे, ठीक है।
यस सर, मैनेजमेंट के आईपी फिर सर अपने अकॉर्डिंग दे दीजिए।
अब ये करेक्ट। अब यहाँ पे क्या करोगे आप, कोई भी थर्ड पार्टी टूल पुट्टी या फिर जिससे आप लाइन कंसोल का एक्सेस ले सकते हो, कॉम वगैरह होते हैं ना, com zero, com five, com eight, com nine, उसके थ्रू आप इसको एक्सेस करके इसके जो मैनेजमेंट का आईपी है इस पे आप कॉन्फ़िगर कर दो, राइट।
Yes sir.
जैसे आप इसको कॉन्फ़िगर करोगे या फिर आपको उसको अगर किसी डीएचसीपी स्विच के नीचे लगा है तो आप मैनुअल नहीं डालना है तो डीएचसीपी असाइन कर दो, स्टैटिक डालना है स्टैटिक डाल दो। जैसे ही आप आईपी डालोगे वो आपके नेटवर्क से रीचेबल हो जाएगा। और जब भी आपका नेटवर्क से रीचेबल हो गया तो फिर आपको कुछ भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि ये काम वैसे नहीं करता जैसे अदर फायरवॉल करती है। इस फायरवॉल को रन करने के लिए किसी भी थर्ड पार्टी या किसी भी एक्स्ट्रा डब्बे की जरूरत नहीं है। लाइकवाइज जैसे हम चेक पॉइंट में यूज करते हैं। चेक पॉइंट में हम क्या यूज करते हैं, हमारे पास क्या होता था एक डिवाइस को एक्सेस करने के लिए एसएमएस, और फायरवॉल हमारी कौन होती थी, एसजी।
Yes sir. Security gateway, yes sir.
फिर हम यहां से यहां पे पॉलिसी पुश करते थे, बट यहां पे ऐसा कोई आर्किटेक्चर नहीं है।
Integrate, yes sir.
सिंपल एक बॉक्स है, ये इंटरफेस है, आपको कोई भी वेब ब्राउजर में जाना है, एच टी टी पी एस लिख के और इस वाले इंटरफेस का आईपी डालना है, दैट्स इट। वहां पे यूजर नेम पासवर्ड डालना है और वहां पे आपका डिफरेंट तरीके से कम्युनिकेशन चालू हो जाएगा with the help of management या फिर कंट्रोल प्लेन, जो भी आप बोलते हो, ठीक है, इजीली एक्सेस हो जाएगा, ठीक है।
Yes sir.
वही इसमें लिखा हुआ है मेथड ऑफ एक्सेस क्या है, आप जीयूआई ले सकते हो, सीएलआई ले सकते हो। एक और चीज है दैट इज योर पेनोरमा, ठीक है। तो पेनोरमा अभी मत समझो, लास्ट में मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। पेनोरमा मीन्स जो भी चेक पॉइंट का मेरा एसएमएस था, आप ये समझ लो, यानी कि अगर आपको एक से ज्यादा फायरवॉल मैनेज करनी है Palo Alto की, तो वहां पे हम पेनोरमा यूज करते हैं, ठीक है। उस पेनोरमा के अंदर मल्टीपल फायरवॉल्स को ऐड करा सकते हैं और उसी पेनोरमा, पेनोरमा के थ्रू हम अपनी Palo Alto फायरवॉल एक्सेस भी कर सकते हैं with the help of Panorama access, ठीक है। ऑल्सो अगर मान लो ये इंटरफेस आपका डाउन है, ये जो मैनेजमेंट इंटरफेस है, राइट, ये डाउन है, बट ये इंटरफेस भी तो कहीं कनेक्ट होंगे ना आपके नेटवर्क में।
Yes sir, right.
मान लो इंटरफेस से डाउन हो गया, कोई हार्डवेयर फेलियर आ गया या कुछ भी आ गया, तो आप क्या कर सकते हो, आप इस इंटरफेस के थ्रू भी इस फायरवॉल को एक्सेस कर सकते हो। बस कंडीशन क्या है, इस इंटरफेस पे ये वाली सर्विसेज आपकी इनेबल होनी चाहिए।
ये तो कोई जरूरत नहीं है, but H T T P S, S S H, ping if you want, telnet if you want, that is custom, but S S H और H T T P S R आपको इनेबल होनी चाहिए। आप इजीली इस इंटरफेस के थ्रू भी, यानी जो काम आपका मैनेजमेंट प्लेन कर रहा था वही काम आपका डेटा प्लेन भी कर सकता है, but in the case of emergency, क्योंकि जैसे आप यहाँ से जीयूआई या फिर मैनेजमेंट की सर्विसेज चालू करोगे तो आपका सीपीयू स्पाइक होता है, ठीक है। तो वो जस्ट इमरजेंसी के लिए है कि आप चाहो तो यूज कर सकते हो। जैसे कि यहाँ देखो ये Configuration है कुछ, मान लो ये इंटरफेस मैनेजमेंट प्रोफाइल है, ठीक है। अब यहाँ पे आप मैनेजमेंट प्रोफाइल बना सकते हो। इसके अंदर देखो मैंने क्या ऑन किया, H T T P S, S S H, ping, बाकी ये रिस्पॉन्स पेज अगर चाहो तो आप यूज कर सकते हो, that is a different story, बाद में एक्सेस करेंगे। तो जो हमने ये कस्टम प्रोफाइल बनाई है, ठीक है, अब इसका देखो मैंने नाम क्या लिया है, H T T P S underscore S S H underscore ping S N M P whatever, और मैं इस इंटरफेस प्रोफाइल को उठा के अपने जो भी मेरे डेटा इंटरफेस है, मान के चलो सपोज करो we have E T H one, मैं वो वाली प्रोफाइल क्या करूंगा, इस वाले इंटरफेस पे अप्लाई कर दूंगा, ठीक है। जैसे मैं अप्लाई करूंगा तो ये इंटरफेस मेरा एज ए मैनेजमेंट पोर्ट की तरह बिहेव करने लगेगा। So with the help of this configuration I can access my Palo Alto firewall with the with the data plane interface as well, ठीक है। तो आप ऐसा नहीं है कि अगर इमरजेंसी कुछ होती है तो आप यूज नहीं कर सकते हो, यूज कर सकते हो बट फॉर शॉर्ट टाइम, क्योंकि अगर इंटरफेस वहां से डाउन हुआ तो फिर आपके पास कोई और तरीका नहीं है डिवाइस को एक्सेस करने का, ठीक है। और एक से ज्यादा आप मैनेजमेंट इंटरफेस बना सकते हो, एक से ज्यादा मैनेजमेंट प्रोफाइल बना सकते हो।
Okay.
और ऐसा नहीं है कि हर इंटरफेस पे लगाना जरूरी है, आपके ऊपर है कि आप लगा सकते हो। लेकिन अगर आप यहाँ पे पिंग इस इंटरफेस पे नहीं लगाओगे तो कोई भी अगर यहाँ पे राउटर कनेक्टेड है तो ये राउटर कभी भी इस इंटरफेस को पिंग नहीं कर पाएगा। तो अब राउटर को पता नहीं चल सकता कि उसकी L1 कनेक्टिविटी तो ठीक है, बट उसकी L3 कनेक्टिविटी ठीक है कि नहीं, तो इस राउटर को कभी पता नहीं चलेगा, ठीक है ना। बाय डिफॉल्ट नन रहता है, आप किसी भी इंटरफेस को पिंग नहीं कर पाओगे Palo Alto के फायरवॉल को। तो जिसको आपको पिंग कराना है सब पे आपको ये प्रोफाइल बनानी पड़ेगी और उस इंटरफेस पे जाके इस प्रोफाइल को अप्लाई करना पड़ेगा,
Yes sir. Yes sir, पॉजिटिव मॉडल पे काम करते हैं।
ठीक है। हाँ, ये पॉजिटिव मॉडल पे काम करता है।
Then again we have some configuration for device management setting, ठीक है। अब Device Management सेटिंग क्या होता है कि, अम, जैसे राउटिंग होती है कोई भी डिवाइस की, ठीक है, तो मैनेजमेंट प्लेन मान लो मुझे अपने फायरवॉल का, अम, अपग्रेड करना है कुछ, ठीक है, मान लो मुझे अपने फायरवॉल को कुछ अपग्रेड करना है तो वो फायरवॉल को इंटरनेट चाहिए होगा, राइट। ये मेरी फायरवॉल है मान लो, और ये मेरा कनेक्शन इस तरह है, ऐसे समझना, ये मेरा है MGMT management interface, ठीक है, ये मेरा है ETH1 interface और ये है मेरा ETH2 interface.
यस।
तो ETH1 में जब भी कोई कनेक्शन जाएगा इंटरनेट की तरफ, इंटरनेट मेरा यहाँ कनेक्टेड है, ठीक है, ISP है मेरा। सो मैनेजमेंट जब भी कोई Palo Alto अपने सिग्नेचर, अपनी Configuration, अपनी कनेक्टिविटी, अपनी जो भी उसका डायनेमिक updates है वो करेगा अपडेट, तो हमेशा वो मैनेजमेंट से ही ट्रैफिक इनिशिएट करेगा। ऑलवेज रिमेंबर, कभी भी Palo Alto अपना ETH1 use नहीं करेगा कम्युनिकेट करने के लिए टुवर्ड्स इंटरनेट, क्योंकि management plane is totally responsible to upgrade, download, to connect, uh, Palo Alto website, right, and URL database. ये सब काम है मैनेजमेंट प्लेन का। और मैनेजमेंट प्लेन किससे कनेक्टेड है मेरा? मैनेजमेंट इंटरफेस से। तो अब क्या होता है कि अगर आपको ये ETH1 से ही ट्रैफिक निकालना है बाहर, राइट, तो आप उसके लिए सर्विस राउट कॉन्फ़िगर कर सकते हो, ठीक है। तो सर्विस राउट देखो क्या लिखा है, by default the firewall use management interface to communicate with various servers including those are the external DNS, email, Palo Alto network update server, ठीक है। It also use the management interface to communicate with the Panorama, ठीक है। ये पेनोरमा तो चलो डिफरेंट चीज है, बट आप इतना याद कर लो जो कोई भी आपको Palo Alto के अपडेट लेने हैं तो मैनेजमेंट से ही निकलते हैं, ठीक है। इवन अगर आप Palo Alto के CLI पे जाओ, राइट, वहां पे आप लिखोगे पिंग 1.1.1.1, वो भले ही राउट यहाँ पे पड़ा हो लेकिन ये पिंग इसी इंटरफेस से करेगा, <laughs> राइट। तो आप कभी भी जब भी आप डायरेक्टली कम्युनिकेट करोगे किसी भी Palo Alto की डिवाइस पे, तो हमेशा वो मैनेजमेंट इंटरफेस से ही ट्रैफिक इनिशिएट करता है, ठीक है। तो इसीलिए हमें पिंग के साथ में यहाँ पे सोर्स भी देना पड़ता है, कि सोर्स मेरा ये वाला आईपी होगा 1.1.1.10, जो मेरा मान लो इस इंटरफेस पे कॉन्फ़िगर है, तब ट्रैफिक ये यहाँ से इनिशिएट होगा टुवर्ड्स दिस वे, अदरवाइज वो हमेशा ट्रैफिक इसी से इनिशिएट होता रहेगा इसी साइड, तो कभी रीचेबल होगा ही नहीं और आपको लगेगा मेरी फायरवॉल की कनेक्टिविटी डाउन है, बट कनेक्टिविटी डाउन नहीं है, वो बिहेवियर है Palo Alto का काम करने का, ठीक है। Palo Alto का काम करने का बिहेवियर अलग है, इसलिए वो ऐसे काम करता है, ठीक है। बट आप चाहते हो कि Palo Alto के अपडेट्स जो हैं वो आपके सर्विस राउट के थ्रू आप अपने आईएसपी के थ्रू निकाल सकते हो, ठीक है। वो कैसे कर सकते हो, आप सर्विस राउट में जाओ और यहाँ पे जैसे DNS में मैंने सिलेक्ट किया, यहाँ पे ये मेरा मान लो E T H one by one है, that means this your interface, और वहाँ पे आपको सोर्स एड्रेस में जो भी इस इंटरफेस पे आईपी कॉन्फ़िगर होगा वो लेना पड़ेगा, ठीक है। वैसे ही आप ड्रॉप डाउन करोगे यहाँ पे जितनी लिस्ट आ रही है देखो, auto focus, C R L status, data services, D D N S, email, H T T P, I O T, Kerberos, L D A P, इनका कम्युनिकेशन कहाँ से कराना है आप यहाँ से डिफाइन कर सकते हो। तो जैसे आप ये डिफाइन करोगे तो instead of accessing from this management interface आपका इस इंटरफेस से आपके Palo Alto के अपडेट्स होने शुरू हो जाएंगे, ठीक है। तो जब आप अपडेट करते हो तो उस जगह पे आपको चीजें याद रखने की जरूरत है। डेली टू डेली एक्टिविटीज में तो आपको ये काम नहीं आएगा इतना बेसिकली, बट आपको पता होना चाहिए what is the service routes, ठीक है। ये पूछते हैं कभी-कभी इंटरव्यू में what is the service routes, तो आपको ये पता होना चाहिए कि सर्विस राउट हम क्यों कॉन्फ़िगर करते हैं और हमें क्या जरूरत है उनकी कॉन्फ़िगर करने की। ये थोड़ा सा समझ लो। राउटिंग कैसे हुई, ये फायरवॉल है आपका, ठीक है, ये आपका मैनेजमेंट इंटरफेस है एम जी एम टी, और ये मैनेजमेंट इंटरफेस आपका कहाँ कनेक्टेड है, स्विच से, और स्विच से यहाँ कनेक्टेड है मेरा राउटर से, ये मेरा डीएमजी है और ये मेरा इंटरनेट है। तो अगर मैंने डिफॉल्ट रूट यहाँ का डाल रखा है इस वाले मैनेजमेंट इंटरफेस की तरफ, तब तो मेरा ये भी काम चल जाएगा, क्योंकि इस राउटर के पास मेरे पास ऊपर का राउट है तो मेरा इजीली कम्युनिकेट हो जाएगा। बट अगर इस तरीके का सेटअप ही नहीं है आपके पास तो फिर आपको सर्विस राउट कॉन्फ़िगर करने पड़ेंगे Palo Alto में, ठीक है।